2 सेप्टिम्बर 2023, सुबह के 11 बच कर 50 मिनट पर इंडिया ने चंदरयान 3 की सक्सेस के बाद अपना सेकेंड मोस्ट एम्बीशियस मिशन आदित्य L1 मिशन को लॉंच कर दिया है जो कि केवल भारत का ही नहीं बलकि पूरे एशियन कॉंटिनेंट का ऐसा पहला मिशन होगा जो कि सूरज के ओर्विट में एक स्पेशल प्लेस जानकि लैग रेंज L1 पॉइंट पर रहकर एक हैलो ओर्विट में लगातार करीब 5 साल तक 7 साथ सांटिफिक पेलोड की मदद से सूरज से आने वाले रेडियेशन, सोलर स्ट्रॉम, कोरोनल मास एजेक्शन और सूरज के एटमोसफेर पर स्टड़ी करने वाला है और सूरज की मिश्ट्री से परदा उठाने वाला है पर आखिर वो एक्सपेरिमेंट क्या होंगे आखिर वो कौन से पेलोड है जिनकी करते हैं एक और नए एपिसोड को तो देखो आदित्य एलवन दो अलग अलग शब्दों से मिलकर बना है आदित्य और एलवन जिसमें आदित्य सूरज यानि की सन का संस्कृत नाम है जबकि यहाँ पर एलवन का मतलब सूरज और अर्थ के बीच की उसी जगह से है जहाँ पर सूरर सिस्टम में मौजूद रहकर अर्थ से 1.5 मिलियन किलोमेटर की दूरी पर रहते हुए आदित्य एलवन बिना किसी ऑप्टिकल्स के लगातार पांच साल तक सूरज से आने वाली कोरोनल मास एजेक्शन, सूलर स्टॉम और रेडियेशन पर इन शॉर्ट चाइना या फिर रश्या भी आज तक सूरज के लिए कोई भी ऐसा मिशन नहीं बना पाए हैं जो सूरज को स्टॉडी करे और सूरज के चारो और ओर और और उडान बरी और उडान के करीब 63 मिनट बाद इसने 1500 किलोग्राम के आदित्य एलवन को अर्थ के और ये अपने थ्रस्टर का प्रियोग करते हुए धीरे धीरे अपने ओर्बिट को बढ़ा कर अर्थ के ग्राविटेशनल इंफ्लेंस यानि की स्फियर ओफ इंफ्लेंस से बाहर निकल जाएगा और फिर इसका एलवन पॉइंट की और क्रूज फेज सुरू हो जाएगा साल तक बिना ओप्टिकल्स के लगातार सूरज से आने वाली रेडियेशन की मदद से सूरज के वेदर की स्टडी करेगा जिसके अंदर हमारी अर्थ और ये पूरा का पूरा सूरर सिस्टम समाया हुआ है अगर भारत सूरज को स्टडी करने वाले इस आदित्या एलवन के अपने डिसाइड़ डेस्टिनेशन यानि कि एलवन पॉइंट तक का सफर तैय करने में करीब 125 दिनों का समय लग जाएगा यानि कि आने वाले मिड जनवरी तक ही आदित्या एलवन सोलर सिस्टम में एलवन पॉइंट तक पहुँच जाएगा जिसके बाद ये अपने सा सूरज के रेडियेशन और इन्वाइरमेंट रिलेटेड कलेक्टेड वैल्यूबल डेटा को इसरो के IDSN नेटवर्क पर सेंड करेगा आदित्या एलवन पर मौजो टोटल सेवन पेलोड में से चार डेडिकेटेड तौर पर केवल सूरज से आने वाली लाइट को अलग-अल अब दोस्तों ये साइन्टिफिक पेलोड हम इंसानों के लिए अंत्रेक्ष में मौजूद एक आख की तरह होंगे जो लगातार सूरज पर होने वाली हर एक घटना की स्टडी करेंगे ताकि किसी इमर्जंसी सिचिवेशन में हमें सोलर स्टॉर्म और मास इजेक्शन जैसे बड़े बड़े इवेंट जो कि अर्थ के लिए एक बहुत बड़ा खत्रा हो सकते हैं उनके बारे में कुछ समय पहले ही पता चल जाए ताकि हम ऐसे डिस्ट्रक्टिव इवेंट के लिए तैयार रह सके और होने वाले नुकसान को कम से कम कर सके क्योंकि देखो हम अभी इत जड़ी के लिए एलवन पॉइंट को ही क्यों चुना है तो देखो दोस्तो एलवन का मतलब होता है लाग रेंज पॉइंट वर्न जिसमें लाग रेंज पॉइंट दो सेलेस्टियल ऑबजेक्ट की ग्राविटेशनल फोर्सेस के बीच मौजूद पांच ऐसे एक विलिबीर रहता है तो वो एक हालो और्बिट में घूम कर अपने टार्गेट को लगातार देख सकता है वो भी बिना किसी ऑप्टिकल के क्योंकि यहाँ पर दोनों ऑबजेक्ट की ग्राविटी इस तरह से काम करती है कि बीच के इस हिस्से में एक इन्विजिबल प्लानेट की तरह का ग्राविटी इंफ्लेंस बन जाता है जिसके कारण इस पॉइंट पर रहते हुए हम बिना किसी परेशानी के एक फिक्स पॉइंट से अपने टार्गेट को देख सकते हैं और जैसा कि मैंने आपको कहा कि हर दो सेलेस्टियर आपजेक्स के बीच इस तरह के अलग-अलग साथ ही साथ यहाँ पर आदित्य एलवन एसा और नासा द्वारार साल 1995 में लांच्ड जॉइंट मिशन सोहो जानी की सोलर हेलियोसफेरिक अब्जरवेटरी को जाकर जॉइंट करेगा इसके अलावा एल टू अर्थ से बिलकुल बिहाइंड में वाजूद है यह एक ऐसा पाउरफुल एड सबसे एडवांस टेलिस्कोप यानि की जेम्स वेव स्पेश टेलिस्कोप को प्लेस किया हुआ है इसके अलावा एल फोर और एल फाइव सूरज और अर्थ के हमेशा साइड में बने रहते हैं लेकिन यहाँ पर एक और इंट्रेस्टिंग लागरेंज कि हम जिस प्लानेट एक्स को अपनी मैथेमेटिकल कालकूलेशन में फाइंड कर चुके है न वो सूलर सिस्टम में हमें देखने को इसलिए नहीं मिल रहा है क्योंकि यह सूरज के बिलकुल पीछे की और मौजूद है जहां से उसे देख पाना काफी मुश्किल है या फिर क भी कहा कि लागरेंज पॉइंट दो अब्जेक्ट के बीश का काफी स्टेबल पॉइंट होता है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि अगर आपने यहाँ पर स्पेस काफ को छोड़ दिया तो यह लगातार यहीं पर बना रहेगा बलकि कई बार जैसे यह दो सेलेस्टियल वो जब-जब अपने ओर्बिट में घूमते रहते हैं तो यह लागरेंज पॉइंट की भी लोकेशन इन दोनों के साथ-साथ चेंज होती जाती है जिसके कारण कई बार इन पॉइंट्स पर भी स्पेस क्राफ्ट को काफी टर्विलेंस का सामना करना पड़ता है और अगर जाके साथ तो एक बार यह हो भी चुका है तो दोस्तों यह बात है जून 1998 की L1 पॉइंट पर मौजूद नासा का सोहो स्पेस क्राफ्ट अचानक कुछ issues and errors के कारण अपने ओर्बिट से deviate हो गया अब इससे पहले कि नासा कमांड सेंटर के तुरू उन्हें ठीक कर पाती त जब तक स्पेस क्राफ्ट अपने प्लैंड ओर्बिट ट्रजेक्टरी से बाहर हो गया था जिसका रिजल्ट यह हुआ कि कुछ समय बाद ही स्पेस क्राफ्ट का नासा से कम्युनिकेशन टूट गया इसके बाद नासा और एसा दोनों स्पेस एजनसी ने अपनी डीप स्पे नासा के DSN को इसके सिगनल्स मिले जहां नासा ने इसके ओर्बिट को दोबारा से एडज़स्ट किया और इसके बाद से आज तक यह स्पेस क्राफ्ट एलबन पॉइंट पर एक हालो ओर्बिट में लगातार चक्कर लगा रहा है वैसे यह स्पेस क्राफ्ट 25 साल तक कहां प पारे में और डीटेल में जाना चाते हो तो हमें नीचे कॉमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताना अगर आपके कॉमेंट्स जादा हुए तो डेफिनेटली इस टॉपिक पर मैं एक वीडियो लेकर आऊंगा तो दोस्तों जैसा कि हमने भी समझा कि लाग रेंज पॉइं अपने और्बिट में बना रहे और अपने टार्गेट यानि की सूरज को लगातार देखता रहे वैसे दोस्तों क्या आप जानते हैं कि आदित्य अलवन पॉइंट पर जाकर कौन से एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करेगा वहले अगर नहीं जानते तो चलिए इसके बार में थोड़े डीटेल में जानते हैं साइंस अबजेक्टिव्स अफ आदित्य अलवन तो देखो इसरों ने अदित्य अलवन के लिए टोटल नाइन मेजर साइंटिफिक अबजेक्टिव्स तैय किये हैं जिनमें लाग रेंज पॉइंट से सूरज के अपर एटमोस्फेर यानि उसके डाइनमिक में होने वाले चेंज की स्टड़ी करना है सोलर कोरोना एंड उसके हीटिंग मेकानिजम को समझना है कोरोनल एंड कोरोनल लूप प्लैजमा के स्टाटिक्स जैसे की टेंपरेचर विलोसिटी और डेंसिटी की स्टड़ी करना है कोरोनल मास एजेक्शन के ड solar eruptive events को trigger कर सकती है सूरज के around magnetic field topology and magnetic field measurements में होने वाले change and variations की study करना है और आखिर में overall space weather के origin composition को समझना और solar wind के dynamics को study करना है अब देको इन सभी scientific objectives को achieve करने के लिए इसरो ने आदित्य L1 spacecraft पर 244 kg के total 7 scientific payloads को install किया है और ये वीडियो का काफी interesting part है क्योंकि इसरो ने अपने इन payloads का जो नाम दिया है न वो सच में काफी creative है आदित्य L1's exciting scientific payloads तो देखो दोस्तों आदित्य L1 के सबसे पहले payload का नाम है वेलकर यानि की visible emission line coronagraph इस payload का काम होगा सूरज की outermost layer यानि की corona की detailed imaging करना और उससे आने वाली light की different wavelength की spectroscopy को read करना अब इसके दूसरे payload का नाम है suit यानि की solar ultraviolet imaging telescope और जैसा कि इसके नाम से ही पता चल रहा है कि ये एक तरह का telescope है जो सूरज की photosphere and chromosphere की imaging करेगा आदित्य L1 के तीसरे payload का नाम है solexis यानि की solar low energy x-ray spectrometer जो हमारे star सूरज से आने वाले soft x-ray spectrograph को study करने वाला है चौथे payload का नाम है L1OS यानि की high energy L1 orbiting x-ray spectrometer ये सूरज से आने वाली hard x-ray spectrograph को study करेगा पांचवे payload का नाम है aspects यानि की आदित्य solar and wind particle experiment जो की सूरज से आने वाली high energy नंबर 6 के payload पर वैसे इसका नाम काफी interesting है क्योंकि in short में पापा नाम दिया गया है जिसकी full pom है plasma analyzer package for aditya इसका काम भी aspects से काफी मिलता जोलता है क्योंकि ये भी सूरज से आने वाले solar wind और heavy particles और high charge particles पर study करेगा इसके बाद finally बारी आती है आदित्य 11 पर मौझूद हमारे आखरी साथवे payload की जिसका नाम है Advanced Tri-Axial High Resolution Digital Magnetometers और इसका काम होगा dedicated तोर पर सूरज के magnetic field के change को study करना जो कि हमारे लिए काफी important भी है वैसे आपने से कुछ लोगों के मन में एक सवाल आ सकता है कि कौशिक भाई हमें सूरज की layers के structure वातावरन और magnetic field की study करनी ही क्यों है हम तो ऐसे भी solar storm, coronal mass ejection जैसे destructive events से अर्थ पर magnetic field के कारण सेफ रहते ही है तो आखिर हमें सूरज के सारे scientific data की जरूरत ही क्या है Why do we need to study the sun वैसे देखो अगर मैं आप से पूछू की solar system की सबसे बड़ी mystery क्या है तो आपका जवाब क्या होगा देखो in reality solar system की सबसे बड़ी mystery है इसका 99.8% mass hold करने वाला सूरज जिसके mass के केवल 0.2% mass से ही ये पूरा का पूरा solar system इसके सभी planets, moons and asteroids and even हम भी बने हुए हैं बट इसी से आप ये अंदाजा लगा सकते हो कि हमें जन्म देने वाला सूरज कितना जादा powerful है और अगर हम इसके बारे में अच्छे से नहीं जान पाएं तो शायद वो दिन दूर नहीं जब पलक जपकते ही ये इस इंसानियत और शायद इस अर्थ को भी मिटा सकता है Solving Solar Mysteries with Agitya Elvan देखो सूरज की सबसे बड़ी मिस्टरी है इसके temperature का variation For example, सूरज के core का temperature जहाँ पर actual fusion reaction होदा है उसका actual temperature almost 27 million degree Celsius है पर वहीं अगर सूरज की surface की बात करे जो कि पूरा का पूरा एक hot liquid plasma है उसका temperature almost 5000 degree Celsius है जो कि इसके core की तुलना में unbelievably cold temperature है लेकिन यहाँ पर मिस्टरी खतम नहीं होती बलकि यहाँ पर तो मिस्टरी की शुरुवात होती है क्योंकि सूरज की surface से थोड़ा ही उपर जाने पर इसका environment जाने की atmosphere शुरू होता है अब देखो यही वो mystery है कि आखिर सूरज के different layers और इसके atmosphere का temperature में इतना difference क्यों है और अभी तक तो हमारे पास इसका कोई foolproof जवाब भी नहीं है इसके बाद सूरज की दूसरी mystery आती है sun spots की तो जैसा कि हम अपने कई previous वीडियो में जान चुके हैं कि सूरज पर कई ऐसे spots यानि कि धब्बे टाइप गड़े बन जाते हैं और इन sun spots में temperature सूरज की surface के temperature से भी 2-3,000 degree Celsius कम होता है जो कि actual में काफी जादा कम है और सूरज पर इस तरह के sun spots क्यों बनते हैं वैज्यानिकों के पास अभी तक इसका कोई भी सही जवाब नहीं है इसके बाद तीसरी और सबसे बड़ी जो मिस्ट्री है वो है सूरज के age की तो देखो दोस्तों अगर नासा की माने तो सूरज की age अभी इस वक्त 4.6 billion years का है सूरज आज जितना गरम है ना उतना गरम नहीं था और उसका size भी आज की तुलना में थोड़ा छोटा था इन शॉर्ट उस समय सूरज इतना capable ही नहीं था कि अर्थ पर मौझूद S2O liquid water में form कर सके बढ़ हमारे पास ऐसी कई studies है जो कि ये दिखाती है कि आज से 3 अरब साल पहले अर्थ पर liquid water मौझूद था जिसमें life की शुरुवात हुई थी अब देखो सवाल ये है ना कि जब उस समय सूरज आज इतना bright ही नहीं था तो अर्थ पर इतनी energy कैसे पहुँची कि water liquid state में रह सके जा फिर क्या हम भी सूरज की age को सही से measure नहीं कर पाए हैं ये एक बहुत बड़ा mystery है जो अभी भी solve करनी बागी है और आदित्य अलबन इस mystery को solve करने में humanity की काफी मदद कर सकता है पर सूरज की study करने का इससे भी बड़ा कारण है और वो है coronal mass ejection and solar storm जो की देखो इंसानों द्वारा बनाये गए सबसे powerful bum यानि की hydrogen bum से भी कई billions of times जादा powerful होते है और इतने capable है कि कुछी seconds में अर्थ से पूरी की पूरी humanity को खतम कर सकते है वो तो शुक्र है कि हमारी अर्थ के पास एक strong magnetic field है वरनामारी अर्थ का हाल अब तक तो मून या फिर बंजर पड़े मार्स और वीनस जैसा हो चुका होता लेकिन देखो हमारा magnetic field भी एक limit तक ही हमारी रक्षा कर सकता है जादा बड़े solar storm या फिर coronal mass ejection के दौरान कई बार magnetic field भी high charge particles और radiations को हमारे atmosphere में enter करने से रोक नहीं पाते इस तरह के event को हम Carrington event कहते हैं और इस तरह का एक event हम humanity के history में साल 1859 में देख भी चुके हैं जो कि literally काफी ज़्यादा scary था क्योंकि उस समय इस event के कारण high charged radiation से हमारे उस समय के electronics पूरी तरह से तबाह हो गएते अब ज़रा imagine करिए जहां आज पूरी दुनिया electronic gadgets और internet से चल रही है वहाँ पर अगर इस तरह का event हुआ तो हमारी earth, humanity and हमारी economy का क्या हाल होगा इसलिए हमें सूरज के environment को समझना होगा ताकि हम ऐसे किसी भी Carrington event को पहले से ही predict कर सके and of course, जैसे कि मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ कि इन events को predict किया जा सकता है जिससे हम हमारे होने वाले नुकसान को काफी हद तक कम जा फिर control कर सकते हैं लेकिन हम इन events से पूरी तरह बचाव नहीं कर सकते क्योंकि अभी भी humanity इतनी capable नहीं है पर अगर हमें उतना capable बनना है तो हमें literally सूरज पर होने वाले हर एक activities से इस humanity को बजाना होगा और उसके लिए इस तरह के mission जो हमारे सूरज को study कर सकते हैं वो काफी जादा जरूरी है तो I hope कि आपको आज के इस वीडियो से काफी सारे information मिली होगी और आप ये समझ गये होंगे या अखिर आदित्य L1 क्यों इतना जादा important है अगर वीडियो अच्छा लगा और informative लगा तो इसे like करना मद उनला और साधी साथ अपने friends और fans साथ जरूशे करना अगर आप नए होई चैनल पे तो इसी तरह के interesting वीडियो के लिए इस चैनल को subscribe कर लेना और notification bell कॉन कर लेना क्योंकि ये आपके लिए बिल्कुल free है लेकिन ऐसा करने पर हमें बहुत जादा motivation मिलता है आपके लिए ऐसा interesting वीडियो बनाने में मैं मिलता हूँ को नेक्ष्ट एपिजोर के साथ तो तुक्ली बाई, चैनल